हेलो बच्चों, आज हम हिंदी की पुस्तिका भाषा माधुरी का सोलहवां अध्याय पढ़ेंगे, जो कि एक कविता है, Chand Ka kurta, जिसके कवि हैं रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर जो हैं वो हमारे देश के राष्ट्र कवि के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, आप लोग सुने होंगे कि हम लोग देश में जो बहुत बार दिनकर जयंती मनाई जाती है ना, तो दिनकर जयंती जो है यही रामधारी सिंह दिनकर के जन्मदिन के दिन मनाया जाता है, जिसमें बहुत सारी प्रतियोगिताएँ रखी जाती है और कविता समारोह भी रखा जाता है। तो ये हमारे देश के राष्ट्र कवि हैं। तो इन्होंने जो है चाँद के ऊपर कविता लिखी है। आप चाँद को कभी देखे हो? आप जब भी देखते हो क्या ये एक जैसा नज़र आता है? नहीं ना। कभी देखोगे तो एकदम सर्कल दिखेगा, एकदम राउंड फिगर में गोल सा। फिर कभी देखोगे तो एकदम छोटा सा पतला सा लाइन जैसा दिखेगा। कभी देखोगे तो ये सेमी सर्कल दिखेगा, दिखता है ना। तो आप, आप गौर करोगे, आप गौर से देखोगे तब पता चलेगा कि चाँद का साइज़ आप कभी परफेक्ट नहीं देखोगे। आज जो देखोगे कल थोड़ा सा बदला हुआ नजर आएगा। ठीक है, तो ये जो है प्रकृति का then है, इससे तो, इसे तो किसी आदमी नहीं बनाया है ना। तो इस विषय पे ही इस कविता को लिखा गया है। रामधारी सिंह दिनकर जो हैं वो इस पाठ में उसी चाँद के विषय में उसके जो रूप है, उसका जो आकार है, उसके बारे में इस कविता को लिखे हैं। तो शुरू करते हैं बच्चों। हट कर बैठा चाँद एक दिन, माता से वह बोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। इसका अर्थ है कि एक दिन चाँद जो है अपनी मम्मी से, अपनी माँ से एक दिन जिद करता है, हट कर बैठा। हट मतलब जिद कर बैठा, जिद कर बैठा कि मम्मी मुझे भी, माँ मुझे ऊन का मोटा झिंगोला सिला दो। झिंगोला मतलब कपड़ा, एक कपड़ा सिला दो ऊन का। अब चाँद ने कपड़ा क्यों बोला सिलाने? क्योंकि उसे ठंड लग रही है, जाड़े का मौसम था और उसे ठंड लग रही थी, इसलिए उसने अपनी मम्मी से जिद किया, अपनी माँ से बोला कि मुझे एक झिंगोला सिला दो। अब देखो बच्चों, उसकी मम्मी क्या जवाब देती है। सन सन चलती हवा रात भर जाड़े में मरता हूँ, ठिठुर ठिठुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ।
तो चाँद बोलता है कि सन सन हवा चलती, माने जारे में, ठंड के समय में सन सन तेजी से हवा चल रही है, जारे से मैं मरा जा रहा हूँ। ठिठुर ठिठुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता, मतलब ठिठुर का मतलब कांप कांप कर, कांप कर कांप कर कैसे भी मैं रास्ता पूरा करता हूँ। आप जानते हो ना, चाँद भी जो है हमेशा घूमते रहता है, अपने अक्ष पे घूम रहा है। तो ये जो चाँद घूम रहा है तो वही बोल रहा है कि हमको अक्ष पे, अपने जगह पे तो हमको पूरा यात्रा पूरा करना है, लेकिन ठंड है, लेकिन इस ठंड में भी मुझे यात्रा पूरी करनी पड़ रही है, मैं कांप कांप के पूरा रास्ता पूरा कर रहा हूँ। आसमान का सफ़र और यह मौसम है जारे का, न हो अगर तो ला दो कुर्ता हिम कोई भाड़े का। वह जो चाँद है वो अपनी मम्मी से जिद करता है कि आसमान का सफ़र है, मतलब ऊंचाई पर, इतनी ऊंचाई पे जहाँ ठंड है वहाँ का रास्ता है, ऊपर से जारे का मौसम है, अगर नहीं है कोई कपड़ा तो भाड़े में ही लेकर किसी से मांग कर ही मुझे एक कपड़ा सिलवा दो, लेकिन मुझे एक कपड़ा सिलवा दो। बच्चे की सुन बात कहाँ माने, अरे सलोने कुशल करे भगवान, लगे न तुझको जादू टोना। अब मम्मी जो है उसकी चाँद की जो माँ है वो अपने बच्चे को फुसलाती है, मतलब प्यार से उसको समझाने की कोशिश करती है कि कि अरे मेरे सलोने बच्चे, तुमको किसी की नज़र न लगे, कोई जादू टोना न लगे, भगवान तुम्हारा भला करे, तुम्हें कोई भी नज़र नहीं लगेगी, यानी तुम्हारा नहीं कुछ भी, जैसे तुम कांप रहे हो, तुम डर रहे हो, कुछ भी ऐसा नहीं होगा, भगवान तुम्हारी रक्षा करेंगे। जारे की तो बात ठीक है, पर मैं डरती हूँ, एक नाम में कभी नहीं तुझको देखा करती हूँ। अब माँ बोलती है कि जारे की बात तो ठीक है, मतलब जारे में जारा है तो ठंड तो लगेगी, लेकिन जार मैं डरती हूँ, मैं जारे से मुझे भी लगता है कि तु, तुझे ठंड लगती होगी, लेकिन तुम्हारा तो कोई एक नाप नहीं है, तुम्हारा एक कोई आकार नहीं है जिससे मैं तुम्हारा कोई कपड़ा सिलवा सकूँ। तुझे तुमको जो है कभी एक आकार में एक रूप में कभी देख ही नहीं पाती हूँ, तो मैं कैसे ऐसा सिलवा दूँ कपड़ा। ठीक है, कभी एक अंगुली भर चौड़ा, कभी एक फुट मोटा, बड़ा किसी दिन हो जाता है और किसी दिन छोटा। आप देख सकते हो बच्चों कि इस पार्ट में भी चाँद के आकार को बनाया हुआ है, देख रहे हो ना, ये इसी तरह का चाँद दिखता है, कभी एकदम सर्कल गोल से आकार का, कभी छोटा सा कटा हुआ, फिर कभी देखोगे सेमी का सर्कल, कभी देखोगे एकदम बोट के आकार का, है ना, और कभी एकदम लाइन सा बना हुआ। तो वही उसकी माँ कहती है कि घटता बढ़ता रोज किसी दिन ऐसा भी होता है, मतलब रोज तो घटते बढ़ते हो, लेकिन कभी लगता है कि एकदम पतला उंगली भर चौड़ा हो, कभी लगता है कि मोटे मोटा हो गए। इस तरह किसी दिन बड़ा और किसी दिन छोटा दिखाई देते हो। घटता बढ़ता रोज किसी दिन ऐसा भी करता है, नहीं किसी भी, किसी की भी आँखों को दिखलाई पड़ता। मतलब किसी किसी दिन तो ऐसा होता है कि तुम किसी को दिखाई ही नहीं देते हो, मतलब तुम्हारा बिल्कुल आकार नहीं दिखाई देता है, एकदम तुम ढक जाते हो। ठीक है, कभी कभी आप देखते हो ना आसमान में चाँद नहीं दिखाई देता है, जैसे अमावस्या पूर्णिमा को देखते हो ना, अमावस्या को एकदम अंधेरी रात होती है, इस समय चाँद बिल्कुल नहीं दिखाई देता है। तो वही उसकी मम्मी बताती है, अब तू ही तो बता नाप तेरा किस रोज लिवावे, सीधे एक झिंगोला जो हर रोज बदन में आए। तो अब माँ पूछती है चाँद से कि अब तुम ही बताओ कि किस नाप का तुम्हारा कपड़ा मैं सिलवाऊं, किस नाप का झिंगोला बनवा दूं कि तुम जब चाहो तब पहन लो। यदि छोटा सिलवाती हूँ तो तुम बढ़ जाओगे तो कैसे पहनोगे, और बड़ा सिलवा देती हूँ तो तुम जब छोटे हो जाओगे तब कैसे पहनोगे। तो यही बात माँ अपने सलोने से बेटे को, चाँद को बताती है कि अब चाँद जिद भी कर रहा है कपड़े के लिए और माँ सिलवा नहीं रही है, तो आखिर क्या करे कि तुम्हारा तो आकार ही सही नहीं है। कोई भी सिलाई आप सिलवाते हो ना, ड्रेस सिलवाते हो तो आप अपने नाप देते हो ना टेलर को, तब तो सिलवाते हो। तो वही अब माँ उस चाँद का क्या नाप दे, ठीक है। तो इस पार्ट में इसी तरह चाँद के विषय में ये रामधारी सिंह दिनकर ने बताने का प्रयास किया है कि किस तरह चाँद का आकार हर दिन बदलता रहता है। तस्वीर में देख सकते हो कैसे माँ कपड़ा लेके और सीजर कैंची लेके खड़ी है, लेकिन अपने बेटे को समझा भी रही है कि आखिर मैं क्या करूँ, मुझे भी लगता है कि तु तुझे ठंड लगती होगी, लेकिन मैं करूँ तो क्या। तो ये पार्ट का Chand Ka Kurta जो है एक्सप्लेनेशन समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद बच्चों।